मैं ते मेरा दिलबर जानी, भुलियां ते प्यार कहानी, सावां च आया तूफान, मौसम होया।
हेलो अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो भी बहुत पसंद आएगी। जी हाँ, आप समझ गए होंगे मैडम मलका तरन्नुम noorjahan पर मैंने ये वीडियो बनाई है, उनको ट्रिब्यूट दिया है, उनकी डेथ एनिवर्सरी थी और अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। बहुत ही क्लास की फ़नकारा, गुलकारा, अदाकारा थी। जहाँ जहाँ उर्दू पंजाबी बोली जाती है उनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा। तो वीडियो को आगे लेते हुए मैं मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा ज़रूर, क्योंकि मैं इतनी मेहनत करती हूँ वीडियो पे तो लाइक तो बनता है। उसके अलावा अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिले आपको सबसे पहले। उसके अलावा मैंने इनके गानों पे TikTok भी बनाई है, अगर आप चाहते हैं मेरे TikTok TikTok पे मुझे फॉलो करना तो वहाँ पर भी डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के मेरे TikTok का भी अकाउंट है, इंस्टा का भी और फेसबुक का भी, तो प्लीज़ वहाँ आप आ, मुझे फॉलो कर सकते हैं। उसके अलावा कोई भी चीज़ पूछनी है मे, makeup से रिलेटेड तो वहाँ पर आप जाकर मुझसे डीएम करके पूछ सकते हैं इसकी डिटेल। तो चलें फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात कि मैडम के जो makeup की थी, सबसे ख़ास बात ये थी कि वो दो तीन चीज़ों से ही makeup करती थी। एक उनका फाउंडेशन होता था, उसके अलावा वो ब्लश ऑन लगाती थी जो लिपस्टिक से लगाती थी, उसके अलावा लिपस्टिक के टू शेड्स यूज़ करती थी, लाइट पिंक और डार्क पिंक। उसके अलावा जो है उनकी एक पैलेट होती थी, makeup तो बहुत होगा यकीनन, लेकिन जो वो आई शेड यूज़ करती थी वो डार्क यूज़ करती थी, उसके अंदर गोल्डन शेड देती थी और शिमर वगैरह और ग्लिटर वगैरह यूज़ करती थी। तो मैं उसी को लेके जो उनका सिग्नेचर लुक है वो करने लगी हूँ। तो सबसे पहले जो है मैंने अपने फेस को प्रेप एंड प्राइम किया हुआ, फाउंडेशन लगा हुआ है और मैंने कंसीलर भी लगा लिया है। तो उसके अलावा मैं कोई कॉन्टूरिंग नहीं करूँगी इस makeup में। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले किसी भी आई शेडो पैलेट से डार्क कलर का ब्लैक सा कलर या ब्राउन डार्क लेके मैं आइज़ का जो है ना वो शेप बना रही हूँ, क्योंकि इसके बीच में जो है ना मैं गोल्डन शेड लगाऊंगी जिससे जो आइज़ है ना मेरी उनके जैसा लुक देंगी। तो उसके लिए मैं इस तरह से डार्क सा शेड लगा रही हूँ। उसको फिर चपटे से ब्रश के साथ, फ्लैट ब्रश के साथ मैं आँख के नीचे भी लगा रही हूँ और आँख के ऊपर भी मैंने लगाया है इस शेप में, क्योंकि वो इसी शेप में makeup करती थी। और उसके उसको अच्छी तरीके से इसके ऊपर रख रही हूँ, जमा रही हूँ। देन उसके बाद उसको फ्लफ़ी ब्रश से ब्राउन ब्राउन शेड लेके मैं उसको आपस में ब्लेंड करूँगी, तो उससे एक बड़ी अच्छी सी क्रीज़ बनेगी और लाइन सी बन जाएगी, और जिसकी वजह से ये जो आई शेड्स हैं काफ़ी हद तक रिजेम्बलेंस करेंगे। तो ये देखिए मैं किस तरीके से इसको ब्लेंड कर रही हूँ।
और ये फ्लफ़ी ब्रश है, उससे पहले जो मैंने ब्रश लिया था वो फ्लैट ब्रश था, उसकी मदद से खूब अच्छी तरीके से। इस आई शेड की भी यही खूबी है कि इसमें ब्लेंडिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। अच्छा, मैडम के बारे में ये भी सुना गया है कि वो जो है अपना makeup जो है ज़्यादातर बाहर से लेती थी और बेहतरीन makeup artist से उन्होंने makeup भी सीखा था उस वक्त में। तो उनकी बेटी का मैं इंटरव्यू देख रही थी तो उसमें बता रही थी कि वो एलिज़ाबेथ आर्डन की जो पैलेट्स वगैरह होती थी और उनकी makeup प्रोडक्ट्स उस वक्त में होती थी वो लेके आती थी बाहर से और ये सब चीज़ें उनसे सीखा हुआ था। तो आप सोच सकते हैं क्या क्लास का makeup होगा उनका। तो ये मेरी हुदा की पैलेट थी, उसमें से मैंने एक गोल्डन सा कलर लेके और अपने यहाँ पे लगा लिया आई शेड्स पे। तो इस तरह से देखें आप, ये एक वही आई शेड्स बनेंगे और वही लुक आएगा। देन उसके बाद मैंने जो उसके आउटर कॉर्नर हैं आइज़ के, उनको फिर मैं दोबारा हाईलाइट कर रही हूँ। मैं लाइनर नहीं लगाऊंगी, मैं ब्लैक आई शेड से स्मोकी सा मर्ज करूँगी, इसको अच्छी तरीके से ब्लेंडिंग करूँगी। देन उसके बाद मैंने ये स्टेला के ग्लिटर है, लिक्विड ग्लिटर, वो मैं लगा रही हूँ ताकि जो मेरी आइज़ हैं ज़्यादा प्रोमिनेंट हो ये वाला एरिया। देन उसके बाद मैंने आईब्रो के नीचे भी हाइलाइटर लगाया है और उसके बाद देखिए लिप जो चीक्स हैं उसके ऊपर इस तरह से मैंने सिर्फ ब्लश ऑन लगाया है। ब्लश ऑन नहीं है, आप चाहें तो ब्लश ऑन लगा लें। मैंने तो पिंक कलर की सी लिपस्टिक ली है जो वो यूज़ करती थी और उस टाइम में लोग पिंक लिपस्टिक से ही अपने गालों को अच्छा सा खूबसूरत सा कर लिया करते थे। आजकल तो कई तरह के ब्लश ऑन हाइलाइटर्स आ रहे हैं। तो ये देखें इस तरीके से मैंने दोनों साइड पे बराबर से, और नोज़ को ज़रूर वो करती थी पिंक, और नोज़ के ऊपर बहुत अच्छी तरीके से लाइट शेड में लगा लिया है मैंने ब्लश ऑन, मतलब लिपस्टिक। अब उसके बाद जो ये मैंने मेरा एनास्थासिया की पैलेट है जो कि वो है हाइलाइटर है, वो मैंने यूज़ की है चीक्स पे ताकि मेरी स्किन स्मूथ शाइनी सी उनकी तरह की हो जाए। उनकी स्किन बहुत खूबसूरत थी, बहुत शाइनी थी। देन उसके बाद मैंने अपने लिप्स को हाईलाइट किया पिंक कलर की पेंसिल से। अब इसके ऊपर मैं दो तीन लिपस्टिक के कोट बना के वो कलर बनाऊंगी जो वो लगाती थी। पिंक लगा लिया, मैं इसमें एक डार्क शेड लगाऊंगी, उसको अच्छी तरीके से ब्लेंड करूंगी। और ये जो शेड है मुझे थोड़ा सा ब्राइट लग रहा है तो मैं कई कोड लगाऊंगी। अगर आपके पास कोई डार्क कलर की लिपस्टिक नहीं है तो कोई मरून लिपस्टिक इसके साथ मिक्स कर लीजिएगा, तो वही लिप शेड बन जाएगा जो वो अक्सर यूज़ करती थी। उनका जो सिग्नेचर makeup होता था उसमें ये लिपस्टिक होती थी। और जो होंठ हैं वो उसकी शेप नहीं देती थी ऊपर से, आ, मतलब फ्लैट से होते थे सीधे से, लेकिन वो बहुत खूबसूरत लगते थे देखने में और बड़े भी लगते थे। तो इस तरीके से मैंने ये ऊपर करके लगाई है लिपस्टिक, तो उससे जो मेरे लिप्स हैं काफ़ी हद तक उनके आ, मतलब लिप्स से मिलते जुलते से लग रहे थे। तो मैंने कोशिश की है काफ़ी हद तक। और आई लैशेज़ ज़रूर होती थी उनकी, बहुत हैवी बहुत खूबसूरत आई लैशेज़ होती थी जो वो लगाती थी। तो मैंने थोड़ी हैवी आई लैशेज़ ली हैं और उनको मैं सेट कर रही हूँ। तो लैशेज़ का भी यही कि कॉर्नर से आपको लगानी होती है और कॉर्नर से सेट हो जाए तो परफेक्ट होती है। देन आइज़ के अंदर भी मैं वाइट पेंसिल लगा रही हूँ क्योंकि उनकी आइज़ में वो ज़रूर लगाती थी इस तरह से, तो आइज़ जो है आपकी बहुत बड़ी बड़ी लगती हैं, बहुत खूबसूरत लगती हैं। और ये उस वक्त का स्मोकी आई makeup था जो वो करती थी और उन्होंने बाकायदा सीखा भी था एलिज़ाबेथ आर्डन से। तो आप सोच सकते हैं उस वक्त में उनके जैसा makeup कोई करने वाला नहीं था। और उसके बाद ये उन्होंने गालों पे जो थी वो उनके शाइन करते थे, कुदरती शाइन करते थे। उस वक्त इतना हाइलाइटर वगैरह नहीं होता था। तो मैं जो हूँ अपने हाइलाइटर लगा रही हूँ ताकि मेरे फेस पे वो ग्लो और शाइन आए। देन उसके बाद मेरी बेटी देख रही है पीछे <laughs> मेरा makeup बैठी हुई, क्योंकि बच्चों को बड़ा वो हो रहा था कि मम्मा आप क्या कर रही हैं, क्योंकि यूजुअली आजकल तो क्रिसमस की छुट्टियाँ हैं तो बच्चे भी घर में होते हैं, तो वो देख रही है, बड़ी सो रही थी वहाँ मेरे रूम में, तो देख रही है साथ साथ कि मम्मा क्या कर रही है। तो अब ये मैं हाइलाइटर से और ज़्यादा वो कर रही हूँ। अब लास्ट में मैंने अपने गाल के ऊपर, उनके ऊपर तिल था वो लगाती थी शायद आई थिंक, तो वो भी मैंने एक लगा लिया ब्राउन सी पेंसिल से। देन ये है मेरा फाइनल लुक। उम्मीद करती हूँ बहुत सिंपल बहुत प्यारा सा makeup है ये, बहुत तो बहुत आसानी से हो गया, आप ख़ुद देख सकते हैं, वरना आम मेकअपों में तो कितना कॉन्टूरिंग और पता नहीं क्या क्या होता है। ये देखें आप, ये मेरी अदाएँ ज़रा। तो ये मैंने स्पेशल जो इनकी वीडियो बनाई है TikTok पे, तो आप ज़रूर देखिएगा, फॉलो कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल पे आने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।